यदि आपका भी रग्त दोसित है और आप बहुत ही अपशही करने वाले सरीर को रोगों से जुज रहे हैं। आपका जो सरीर हैं प्रती दिना छह होते जा रहा है। पहले किये वेच्छा आपका स्वास्त बिल्कुल ही गिरा गिरा न चला रहा है। तो आज हम एक ऐसी हमियोपैथिक मेडिसिन को बताने वाले हैं जिसको ले करके आप अपने स्वास्त को और च्छाई के स्थिती को और टोक सकते हैं तो आप हमारे वीडियो में बने रहे हैं। नमस्कार दोस्तों मैं डोक्टर प्रमुत कुमार सी आप शभीका मैं अपने चैनल में श्वागत करता हूँ। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और डेल आइकन को भी टच कर दें ताकि जो भी मैं स्वाथ समझनी वीडियो अपलोड करूँ उसका नूटिपी कैसान आपको जरूर मिलें। तो देर मत किजिए सब्सक्राइब किजिए। अब मैं जिस मेडिशिन के बारे में बता रहा था वह मैं आपको बता रहा हूँ। वै नेडियम यह एक ऐसा हुमियोपैथिक मेडिशिन है जो कि हमारे शरीर को अक्सीजन की मत्रा पूर्ति करता है और जू हमारे रक्त में टॉक्सीन दूसित परदार्थ होता है उसको नश्ट करता है। इसलिए सारे छैकारी रोगों में बहुत ही यह उपयोगी है। इससे लीवर वा लीवर धमनी की दसा परिवर्तित होकर करम्श खराब होती रहने पर यह बहुत ही फाइदा करती है। इनके अलावा भूखन लगना, करम्श, पकास्तिली प्रदा, प्रिशाव में एल्वू में, काठ्ष वा रक्त, शारे अंग या एक अंग में कमपन, सिर्चक्राना, हिस्टिरिया, वा उदासींता, अंधा हो जाना, रक्त हिंता, दुरबलता, आख, नाक, वा गले में इरिटेशन, पुराना वात, बहु मूत्र, सारी छाती भर में दवाव मालुम होना, हति पिंड में लगता है कि रक्त भरा हुआ है, इन सब उपसर्वों में वा लक्षडों के शुफल के साथ बेवाहर होता आ रहा है, टूबर कुलोसिस की प्रारंभिक दसामिया, पाचन सक्ती बढ़ा करके यह टौनिक के रूप में काम करता है, तो दोस्तों आप भी ऐसे रोगों से जुच रहे हैं, तो एक बार वै नेडियम होमियोपैथिक मेडिसिन 30 पाउर में किसी भी होमियोपैथिक मेडिकल से ले करके और प्रियोग करके देखिए, इसको खाना कैसे है, शुबह, दोपहद, और साम में, यदि बूंद से ले रहे हैं, तो तीन बूंद, यदि गुलोबुल्स में ले रहे हैं, तो 30 नंबर का गुलोबुल्स आता है, उसको पांच गोली शूबह, पांच गोली दोपह और पांच गोली शाम को यदि लगतार एक मन्त लेते हैं तो आपको जरूर ही बहुत बहुत आपको फैदा दिखेगा तो दोस्तों यह स्वास्त भरा वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बक्स में जरूर बताना यदि आपका कोई सवाल है तो भी कमेंट के माध्य हम से पुछ लेना मैं जरूर उसका जवाब दूँगा और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को भी टच कर दें ताकि जो भी मैं स्वात समझनी वीडियो अपलोड करूँ उसका नुटिफिकेशन आपको जरूर मिलें हम ऐसे ही वीडियो के साथ फिर आप लोगों से मिलेंगे तब तक के लिए धन्याबाद